Hi everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो ये शुक्रवार के दिन का वीडियो है और सुबह के करीब सवा पाँच का टाइम हो रहा है, पाँच बीस का। तो उठने के बाद मैंने गर्म पानी पिया और अभी झाड़ू लगा रही हूँ। तो उठना मेरा वही पाँच सवा पाँच तक हो ही जाता है, कभी कभार जैसे बीच में लेट हो जाता है और ठंड है तो अभी लेट होने का कोई वो नहीं है, लेट हो ही जाता है, कभी आलस के चक्कर में और कभी नींद खुलती ही नहीं है तो लेट हो जाता है। लेकिन मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं पाँच सवा पाँच तक जो है उठ जाऊँ, बेड से मतलब उठ के बाहर निकल जाऊँ कंबल रजाई से, ये रहता है मेरा। तो ठंड ना बहुत ज़्यादा हो रखी है अभी, तो दो दिन से बिल्कुल भी धूप नहीं निकला है, तो ठंड बहुत ज़्यादा हो रखी है। तो वही है कि हम उठ तो जाते हैं, फिर वही पाँच दस मिनट जो है स्वेटर वगैरह पहनने में, सॉक्स, अपने आप को ठीक करना, ऐसा तो नहीं है ना ठंड इतनी ज़्यादा है कि उठ के हम तुरंत काम पे नहीं लग सकते हैं। अपने आप को कवर करना, पूरी सावधानी रखना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि थोड़ी सी लापरवाही भी इस ठंड में अगर हमने किया ना तो वो भारी पड़ सकती है। तो काम करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन काम के साथ-साथ अपना ध्यान रखना भी ज़रूरी है। तो बस ब्रश किया मैंने और अभी आ गई हूँ किचन में। तो एक तरफ मैंने रख दी है चाय और इधर जो है दाल रख रही हूँ। इसी में मैंने आलू दो बड़े-बड़े डाल दिए हैं चोखा के लिए। तो आज ना बिल्कुल सिंपल सा वही दाल चावल चोखा और रोटी बनाऊंगी, क्योंकि रात को मैंने ना वो मशरूम वाली सब्ज़ी बनाई थी बृहस्पतिवार के दिन रात को, तो वो सब्ज़ी भी थोड़ी सी बची है। और दूसरी चीज़ ना कि थोड़ा सा वो हो गया था, स्पाइसी हो गया था रात को ना, तो अभी सुबह ये हुआ कि बिल्कुल सिंपल सादा सा खाया जाए, तो इसीलिए दाल बना रही हूँ और चोखा। तो उसके बाद आ गई हूँ यहाँ पे एक्सरसाइज करने। तो मैंने रख दिया इसलिए ना कि मुझे एक्सरसाइज करने में पंद्रह से बीस मिनट लग जाते हैं, उतने देर में चाय भी हो जाएगी और दाल भी हो जाएगा। चाय को मैं बीच में जाके मैंने बंद कर दिया था, तो और अगर मैं करने के बाद आती ना तो थोड़ा सा लेट हो जाता। और दाल बनने के बाद फिर उसी में जो है चावल भी रखना है, तो इसी वजह से पहले ही रख दिया कि टाइम से ये हो जाएगा। इधर जो है कढ़ाई में टमाटर डाल दिए हैं चोखा के लिए। तो बैंगन नहीं मंगाया था क्योंकि कल ना वो नहीं था, डिसाइड नहीं था शाम को कि सुबह को यही बनेगा, लेकिन फिर रात के खाने के बाद दिमाग में आया कि नहीं बिल्कुल सादा सा ही बनाऊंगी। ये भी बोले कि नहीं सिंपल ही बनाना, क्योंकि बहुत ज़्यादा ये मसाला हो जा रहा है दो दिन से।
तो चोखा के लिए मैंने धनिया, लहसुन ये सब भी कट कर लिया है और अभी आटा लगा ले रही हूँ। तो काम ना अगर हम थोड़ा सा जल्दी उठ जाते हैं ना तो काम बहुत ही प्रॉपर तरीके से और टाइम से पहले हो जाता है जो है। और वही अगर हम थोड़ा सा लेट कर देते हैं, लेट होने पे भी जैसे मैं साढ़े पाँच, पौने छः भी कभी बज जाता है, कभी तो ऐसा होता है छः बज जाता है, तो भी मैं जल्दी जल्दी काम करती हूँ। लेकिन फिर ये हो जाता है ना काम मतलब खाना तो मेरा बन ही जाता है, लेकिन वही हड़बड़ाहट इतनी ज़्यादा होती है और अपने लिए तो बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता है। यहाँ तक कि मतलब चाय भी नहीं हो पाता है कि चाय भी बैठ के मैं पी लूँ। ऐसे ही काम करते करते या तो चाय पीऊँ या फिर सबके जाने के बाद ही चाय पीऊँ, ये हो जाता है। लेकिन वही अगर हम थोड़ा सा पहले उठ जाते हैं तो सारा काम जो है टाइम से पहले निपट भी जाता है। दूसरी चीज़ हम अपने आप को भी टाइम दे लेते हैं जो है, जो भी करना है सुबह, मतलब चाय पीना हो गया या एक्सरसाइज हो गया या मॉर्निंग वॉक कुछ भी हुआ तो वो थोड़ा सा टाइम हम खुद को दे लेते हैं। तो कुछ लोग ना इसको बहुत अवॉइड करते हैं कि इसमें कौन सी ऐसी बात है, चाय पीने में अगर दस मिनट लगाने से अच्छा है दो मिनट में चाय पी के तुरंत काम पे लग जाओ। तो देखिए वो ना जैसे होता है ना कि हम मोबाइल देखते हैं तो वो अलग चीज़ है, लेकिन अगर हम मोबाइल छोड़ के सिर्फ चाय पीते हैं, पाँच दस मिनट अपने आप को देते हैं ना, तो वो हमें स्ट्रेस फ्री रखने के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होता है, आ, बहुत ज़्यादा कारगर होता है जो है। और ये चीज़ ना आप ट्राई करके देखिएगा सुबह के टाइम, मतलब दिन में ऐसा नहीं है कि दिन में कभी भी, सुबह के टाइम बिल्कुल भी जैसे सब लोग सोए हैं और अगर आप जल्दी उठ जाते हैं तो या तो पानी पीना है तो भी पाँच मिनट लेके पानी आप बैठिए, या चाय की आदत है तो चाय ही सुबह सुबह लेके बैठ जाइए, तो देखिए उससे बहुत फ़र्क पड़ेगा। तो देखिए मैंने सारा काम निपटा लिया है, बस जो है अभी रोटी बनानी है और सब कुछ हो गया। टाइम जो है पौने आठ का भी, मतलब पौने आठ होने वाले हैं, तो टाइम से पहले ही मैंने सब कुछ कर लिया है, सिर्फ अभी रोटी बनानी है। तो ये नहाने जाएंगे तब मैं रोटी बनाऊंगी। और इधर अभी आ गई हूँ तन्मय के लिए दूध निकाल रही हूँ, तो वो भी अभी तैयार हो रहा है, तो उसका भी टाइमिंग अभी सवा आठ, साढ़े आठ भी कभी-कभी कर देता है। तो अभी जो है सब कुछ होने के बाद रोटी मैंने बनाई और ये भी जा चुके हैं, और फिर से मैंने चाय वगैरह फिर से पिया। तो वो भी देखिए मैं सा इन लोग के जाने के बाद मैं एक कप चाय पीती हूँ आराम से बैठ के, और उसमें मेरा पंद्रह से बीस मिनट चला जाता है। हाँ, मोबाइल भी लेके बैठ जाती हूँ, ऐसा नहीं है कि सिर्फ अकेले ऐसे ही बैठती हूँ, कभी पेपर वगैरह हो गए या मोबाइल हो गया तो उसमें भी जाता है, तो क्योंकि वो भी बहुत ज़रूरी है। सुबह से तो हम काम में लगे रहते हैं, जल्दी जल्दी सारा काम करते हैं, तो अगर दो घंटे के बाद फिर से एक कप चाय और दस पंद्रह मिनट का टाइम हम अपने लिए ले लेते हैं ना, तो फिर से काम करने की एनर्जी आ जाती है और हम तैयार हो जाते हैं, प्रिपेयर हो जाते हैं और सारा काम जो है फिर दिन भर निपटाते रहते हैं। तो ये चीज़ें ना बीच-बीच में ये सब चीज़ें बहुत ही ज़रूरी हैं और सुबह के टाइम थोड़ा सा ज़्यादा ही होता है। और हम औरतें हैं ना खुद पे बिल्कुल भी ध्यान नहीं देती हैं, घर के कामों के बीच सबका, पति का, बच्चों का, सबका हम बहुत ध्यान रखते हैं, एक एक चीज़ का ख्याल रखते हैं कि किसको क्या खाना है, किस टाइम पे क्या चाहिए, हर चीज़ का ध्यान देते हैं। लेकिन खुद के लिए ना हमारे पास समय नहीं होता और खुद के बारे में हम सोचते नहीं हैं। लेकिन ये बहुत ही ज़रूरी है और हम अच्छे रहेंगे, हम सही रहेंगे तभी जो है अपने घर परिवार पे ध्यान दे पाएंगे, सबका ख्याल रख पाएंगे। तो इसलिए ज़रूरी है कि सबसे पहले हम जो है स्ट्रेस फ्री रहें, तनाव मुक्त रहें और उसके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, सबसे पहली चीज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आप जल्दी उठें। जल्दी उठना जो है ना सबसे अच्छा होता है और सारी समस्या का निवारण हो जाएगा सिर्फ एक जल्दी उठने से। तो सबसे पहले ये आदत बनाएं, जल्दी उठें और 10-15 मिनट का टाइम जो है अपने लिए निकालें। तो देखिए बातों बातों में मैंने बहुत सारा काम निपटा लिया, किचन को क्लीन किया, उसके बाद जो है बेड वगैरह जो है सफाई की, उधर जो है झाड़ू लगा लिया है मैंने। और अभी आ गई हूँ इस वाले रूम में। तो यहाँ पे जो है ये अभी ना हम लोग इसी रूम में सोते हैं, इसमें ब्लोअर वगैरह चलता है रात को ना, तो खाना पीना तीनों लोग का हो जाता है और सो भी जाते हैं। तो ये रूम ना थोड़ा सा बड़ा है तो इसमें हो जाता है ना कि थोड़ा बहुत मैसी भी हो जाता है या इधर उधर बैठ भी जाते हैं ना तो कोई दिक्कत नहीं होती है। उधर के रूम थोड़े से छोटे हैं, ब्लोअर वगैरह ये सब रख देती हूँ ना तो पूरा कंजस्टेड जैसा हो जाता है। इसमें सही रहता है कि इधर भी सामान वगैरह रख दिया जाए तो सही रहता है। तो इसमें का भी सब कंबल वगैरह मैंने मोड़ दिया और अभी जो है यहाँ पे भी झाड़ू लगा ले रही हूँ। तो टाइम अभी बहुत ज़्यादा नहीं हुए हैं, वही थोड़ा सा जल्दी जल्दी। और अभी ना थोड़ा सा वही है, चाय पीती हूँ ना तो उसके बाद तुरंत लग जाती हूँ। थोड़ा सा गर्मी रहता है ना तो आ, ये रहता है कि बहुत जल्दी टाइम नहीं बीतेगा, लेकिन ठंड में क्या होता है ना कि टाइम जो है बहुत जल्दी जल्दी ख़त्म होता है। तो हम आलस नहीं कर सकते हैं। 10-15 मिनट का टाइम का ये मतलब नहीं है कि बस बैठ ही जाएं, आधा घंटा एक घंटा बैठे ही रहें और सारे काम हमारे पड़े हों, तो ऐसा भी नहीं करना है। 10-5 मिनट ठीक है, बैठ गए, आराम कर लिए, उसके बाद फिर तुरंत काम पे लग जाना है। तो बस उधर का झाड़ू वगैरह लगाने के बाद अभी यहाँ पे आ गई हूँ, तो इधर जो है पोछा लगा ले रही हूँ और बाकी के सारे काम जो है सफाई वगैरह सब कुछ, डस्टिंग सब कुछ मैंने कर लिया है। तो डस्टिंग का यही है कि एक ही दिन पूरी चीज़ें मैं नहीं करती हूँ, डेली का डेली, कभी इस वाले में, कभी उस रूम में, कभी ये चीज़, कभी वो चीज़। ये टेबल जो सामने के रहते हैं ये तो डेली हो जाते हैं, जब भी टाइम मिलता है या झाड़ू लगाते समय या फिर झाड़ू लगाने के बाद ऐसे कर लेती हूँ, लेकिन बाकी का और जो रहता है तो वो बारी बारी से ही होता है। उसके बाद मैं नहाने चली गई थी और अभी ये जो है आ, शाम का टाइम है। नहाने धोने के बाद वही खाना पीना होता है, एडिटिंग वगैरह करती हूँ और उसी में तो टाइम तुरंत जो है बीत जाता है। फिर ये बर्तन जो धुल के जाती हैं मंजू आंटी दोपहर में, मतलब सुबह वाला, तो वो लेट ही आती हैं धोने, तो धो के जाती हैं तो फिर मैं तुरंत नहीं लगाती हूँ, सूख जाते हैं बर्तन उसके बाद लगाती हूँ। तो बर्तन वगैरह मैंने लगाया। फिर आ गई हूँ इधर छत की तरफ, तो कपड़े कुछ डाले हुए थे, ज़्यादा कपड़े तो धो नहीं रही हूँ क्योंकि धूप ही नहीं निकल रहा है, तो कपड़े धोने का कोई बहुत ज़्यादा मतलब नहीं है, लेकिन जो ज़रूरी होते हैं, जो पहने हुए होते हैं उनको धोना ही पड़ता है। तो धो के यहीं पे नीचे ही डाल दिया था क्योंकि धूप बिल्कुल निकल ही नहीं रहे, तो ऊपर ले जाने का भी मतलब नहीं है। तो इन सबको ना अंदर कर रही हूँ क्योंकि अब तीन ही बजे ना जैसे लग रहा है कि एकदम जो है बादल जैसा मौसम हो रखा है। तो सारे कपड़े मैंने अंदर कर दिए कि रात को भी बाहर छोड़ने लायक नहीं है, ओस वगैरह भी पड़ता है और बारिश भी हो सकती है। आ, पेपर वगैरह में तो दिया था कि बारिश एक दो दिन में हो सकती है, तो कपड़े सारे मैंने अंदर कर दिए हैं कि थोड़ी सी गर्माहट से ना भी कपड़े जो है सूख जाते हैं। उसके बाद आ गई हूँ यहाँ पे चाय बनाने, तो बस चाय हम लोग पियेंगे, उसके बाद फिर जो है शाम के रात के खाने की तैयारी करूँगी। तो वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। आज का व्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, bye bye, thanks for watching.